गयाजिले की अती नकसल प्रभावित इलाका इमाम गंज प्रकंड छेतर में आन बान और शान के साथ रास्ट्रिय धज तिरंगा फिराया गया। देश की आजादी की सततरवी वर्षुगाठ मंगलवार को थाना एवं प्रकंड में पूरे हर्शुलास के साथ और धुमधाम के साथ मनाई गई। सोतंतरता दिवर्ष के अबसर पर सभी सरकारी एवं गेर सरकारी संस्थानों, सभी राजनीते के दलों के कारयालें, स्कूल, कॉलेजों एवं अन्ने सभी सैच्छडिक संस्थानों में तिरंगा धोज फिराया गया। इस अबसर पर लोगों ने देश के अमर शहीदों तथा सुतंतर का सेनानियों को भी याद किया। वहीं सबसे पहले इमाम गंज प्रखन मुख्याले सित्थ CRPF 169 बटालियन कब में कैंप के अधिकारियों ने धजर रोहन कर जंडे को सलामी दी। इसके बाद इमाम गंज पुलीस अनुमंडल कार्याले में SDPO मनोज राम ने जंडे को सलामी दी और देश के प्रती लोगों को संबोधित किया। काफी ओमंग थी। असली बच्चिया तिरंगा वस्तर पहन कर अपने आपको गौरवांतित्म महसुस कर रहे थे। 15 अगस को लेकर सुरक्षा वेवस्ता भी कड़ी थी। सब्सक्राइब यहां सब्सक्राइब पर वेवस्ता है पूरी तयारी है हर जगा हम लोग अलर्ट है जितने भी अलग अलग एजेंशियां है जिसे और हम लोग हैं ही इस्तानीय पुलिस हम सभी लोग अलर्ट है देखते हैं क्या होता है इस दिवस को मेंक मास्ट के बुगार्नी कंपेटर के इस पर मैंक्स क्या को होगा है इस पर जिवसाब से आप लोग पाई पीजिए